सोमवार की शाम पारडी पुलिया पर चलती एक स्कूल वैन में अचानक आग लग गई। गनीमत रही कि हादसे में किसी भी प्रकार की हानि नहीं हुई, लेकिन वैन पूरी तरह से जलकर खाक हो गई। इससे कुछ समय के लिए अफरा तफरी का माहौल परिसर में मचा रहा।
जानकारी के मुताबिक सोमवार की शाम करीबन साढ़े सात से आठ बजे के बीच पारडी घाट के पास पारडी पुलिया पर अचानक चलती वैन में आग लग गई। वैन बहुत पुरानी थी। विद्यार्थियों को स्कूल वैन छोड़कर चालक घर जा रहा था, तभी रास्ते में शॉर्ट सर्किट होने से वैन में आग लग गई। प्रत्यक्षदर्शियों के अनुसार वैन में धुआं निकलता देखकर चालक ने वैन को सड़क किनारे ही खड़ा किया और वहां से भाग निकला। आवाज परिसर में गूंज उठी। इस बीच किसी ने हादसे की सूचना पुलिस और दमकल विभाग को दी। धमाके के साथ वैन के टायर ब्लास्ट होने से ये आवाज पूरे परिसर में सुनाई दी, जिससे लोग दहशत में आ गए। सूचना मिलने पर दमकल मौके पर पहुंची और पहुंचकर कड़ी मशक्कत के बाद आग पर काबू पा लिया गया। INBCN news के लिए अखिलेश भारद्वाज के साथ अक्सा अंसारी की रिपोर्ट।